राश्टपती भवन के संस्कृतिक केंद्र में आज नीती आयो की बैठक चल रही है प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी इस बैठक की अध्यक्षता कर रहे हैं इस बैठक में देश के सबी राज्यों के मुक्मंत्री शामिल होते हैं और केंदर के विजन के जमीन पर उतारने की चर्चा करते हैं हाला कि विपक्षी इंडिया गटबंदन ने 2024 की इस बैठक का बॉयकॉट करते हुए इसमें भाग नहीं लेने का एलान कर दिया है नीती आयोग आजादी के बाद देश के विकास के लिए केंदर सरकार की नीतियों के लाउंच टर्म में एपलाई के लिए बनाये गया योजन आयोग की जगा पर लाया गया साल 2014 में भारती अजन्ता पार्टी की सरकार आने के बाद एक जनवरी 2015 को नीती आयोग का गठन किया गया इसे भारत सरकार का ठेंक टाइंक माना जाता है नीती आयोग देश के सत विकास लक्षियों को हासल करने में साथ साथ नजर रखने का भी काम करता है ये केंदर सरकार की राज़ियों और केंदर शाहसत प्रदेशों के बीच कम्पिटिटिव और सरकारी समधभाव को बढ़ाने का दोहरा धायत्व निबाता है देश की विकास में राज़ियों के योगदान को भी तय करता है बारस सरकार की वेबसाइट के अनुसार बदलते समय को ध्यान में रखते हुए यूजना आयोग के स्थान पर नीती आयोग बनाने का निर्णे लिया गया नीती आयोग के गठन से पहले माई गवर्मेंट के माद्यम से मुख्यमंत्रियों, विशेशग्यों, अर्थशास्त्रियों और आम जनता से विस्तार से सलाह लेने के बाद किया जाता था 12 सरकार की वेबसाइट के अनुसार, बदलते समय को ध्यान में रखते हुए यूजना आयोग के साथ पर नीती आयोग बनाने का निर्णे लिया गया नीती आयोग के कठन से पहले माई गवर्मेंट के माद्यम से मुख्यमंत्रियों से जुड़ा जाता था केंदी सरकार के थिंگ टाइम के रूप में जाने जाने वाले नीती आयोग तीन टाइम पिरिएट टर्म पर काम करता है केंदे सरकार ने अपनी यूजनाओं के लागू करने से ले कर उसके रिवीू तक का टाइम पिरिएट रखा हुआ है इसमें पहला तीन साल action agenda term होता है, दूतरा साथ साल पर Mr. Strategy Planning वाला होता है और तीसरा साल पंदरा साल vision documenting term होता है नीती आयो की बैठक में focus 2047 तक विकसित भारत के लक्ष पर हासल करने पर रहेगा इसमें राज्ज की योगदान के बारे में चर्चा होगी इस बैठक में इन आठ बातों पर भी खास द्यान रखा जाएगा ऐसे ये updates के लिए देखते रहेए Newswell India